हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ मोश्यमी मीनि पर्क से और उमीद है कि आप सब बहुत अच्छी से होंगे तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं कुछ प्लांट्स दिखाने वाली हूँ आप लोगों को जो कुछी दिन हुई है मेरे गार्डिन में आये हैं तो मेरे हाथ में जो प्लांट्स आप देख रहे हैं हो यह है एक ब्लैक आइड सुजन भाइन बहुत ही लंबी चावड़ी इसकी नाम है और इस टाइप की दो प्लांट्स मुझे मेरी फ्रेंट टुम्पा ने दी है और इस प्लांट्स को टुम्पा बीच से ग्रो की है फिलह तो मैं इसको तुल्सी के पौधों के साथ लगा रखी हूं अगर यह टिक जाए तो इसको अलग सी पॉट में मैं डालने वाली हूं और इसके साथ साथ कुछ प्लांट्स खरीदी भी है मैंने जो योलो बैंबू खरीदी थी वो तो मैंने एक वीडियो में दिखाया और कलर की मेंडिफिले थोड़ी हार्डी टाइप के प्लांट होते हैं पहले मैं पिंक कलर में रेट कलर में में खरीदी थी लेकिन मैंने उसको बचा नहीं पाई तो इस पार उमीद करती हूं कि यह प्लांट मैं बचा पाऊं और खरीदी है परपल ऑक्सलिस गर्मिया तो हालत भी बहुत ही खराब है लेकिन यह प्लांट मुझे बहुत पसंद है बहुत दिनों की चाहत थी कि मैं यह प्लांट खड़े दू तो देखी सकते हो पिंक कलर में छोटे-छोटे फ्लारिंग हो रहे हैं तो इसको भी मुझे रिपॉर्टिंग करनी है और है मेरंटा केला और एक ग्रीन ड्रेसिना तो यह सब प्लांट्स मुझे रिपॉर्टिंग करनी है साथ में यह जो लेमन ग्रेस इसको भी रिपॉर्टिंग करनी है तो इतनी गर्मिया पड़ी है कि कामकाज में थोड़ी अलस आ रही है तो गार्डेन की काम तो बहुत बढ़ गई है दो टाइम प्लांट्स को पानी देना साथ में अगर कोई नएने प्लांट्स लाओं तो उसको रिपॉर्टिंग करना तो इस टाइप की बहुत सारे काम होते रहते हैं गर्डेन में और इतनी धूप इतनी गर्मिया उसके बाद गर्डेनिंग थोड़ी टाफ जोब हो रखी है और साथ में अगर आपके पास टाइम की कमी हो तो क्या बात है तो ऐसे चल रहा है अभी मेरे जो गार्डेनिंग कुछ धीला ढ़ला टाइप की और देखो बहुत एक खुबसूरत एक रोस के लिए है और यह सारे के सारे रोस प्लांट मैंने इस जगा चु बीच और यह है एक रवेनिया पिंक और इस पर बहुत सारे बर्स बने हैं साथ में मेरे मानी प्लांट और कैना लेली फिलोडेंड्रॉन तो इस जगा जो प्लांट मैंने रखी है जयादा तर प्लांट शेय्ड लगीं है और देखी सकते हो यहाँ पे मेरे एक वेंडो है और यह है कनेर यहाँ पे एक विंडो है तो विंडो के उपर जो शेड है उसके नीचे मैंने इस प्लांस को रखी है धुप जो भी आते हैं वो सुबह बाली धुप आते हैं यहाँ पे तो ऐसे अभी चल रहा है मेरा गार्डेनी धिले ढला होने के बब्जुद भी एक बड़ा सा जंगल जंगल फिल हो रहा है गार्डेन को देख के आप लोगों को क्या लग रहा है बताएगा जरूर तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टाटा बाई